दोस्तो ट्रेन में सफर तो हर कोई करता है क्या आपने कभी ये सुचा है कि ये ट्रेन बनती कैसे है आज हम आपको इस वीडियो में अच्छी तरह से बताएंगे कि आखिर ये ट्रेन कैसे बनती है और कहां बनाते है सबसे पहले बात करते हैं रेलवे की जान जो कि है उसके पहिये उसके बारे में बात करते हैं दोस्तो हर रोज लाखों लोग इस ट्रेन से ट्रेवल करते हैं और जब आप ट्रेन से ट्रेवल करते हैं तब आपके मन में एक सवाल तो जरूर आया होगा कि आखिर इस ट्रेन में इतने ताकतवर पहिये जो कि हजारों लोगों को एक साथ लेकर जाते हैं उन्हें आखिर बनाया कैसे जाता है इसे बनाने के शुरवात होती है एक बड़े लोहे की रोड से एक ब्लेड के जर्ये इन रोड को छोटे छोटे हिस्सों में काटा जाता है सही आकार में काटने के बाद अब उन्हें एक मैगनेट के जर्ये मूव किया जाता है अभी इन बड़े बड़े लोहे की रोड को इंडक्शन में रखा जाता है ये induction काफी powerful होते और 20 मिनिट में ही 10 से 15 रोड को लाल कर देते हैं अब इन्हें conveyor के जरीये दूसरे machine के पास फेजा जाता है ये claw machine उन्हें उठा कर फिर दूसरे induction में डालती है ये induction इस gold roads को जादा गरम कर देती है ताकि उन्हें shape दिया जा सके अब उसे वहां से बाहर निकाल कर दूसरे machine पर रखा जाता है इस machine के दो आम गरम रोड को सही जगा पर लाते है अब एक काफी भारी प्रेस इस गरम लोहे को प्रेस करता है दो बार प्रेस करने के बाद ये किसी असली rail के पहिये का आकार लेना शुरू कर देते है अब उसे वहां से बाहर निकाला जाता है और दूसरी machine के पास एक claw machine के जर्ये ले जाये जाता है याद रखेगा ये एक पहिया 500 से 600 kg का वजन का होता है अब अगली machine इस पर रोलर प्रेस करती है जो कि इस पहिये में ऐसा shape बन जाए जो rail पर अटक जाए और अच्छे से चल पाए इस सारी process को computer के जर्ये लगातार monitor किया जाता है सही shape आने के बाद उसे दूसरे processing machine पर रखा जाता है ये उसे press करके उसके बीच के हिस्सों को काट देता है ताकि यहाँ पर action लगाए जा सके जैसे ही इस प्रयोक को बाहर निकाला जाता है वैसे ही इस machine पर पानी भरा जाता है अब एक sensor के लंबाय और चोड़ाय major करता है अब इन सब को उठा कर थंडा होने के लिए पानी में रख दिया जाता है थंडा होने के बाद उसे piling machine पर रखा जाता है ये machine पाइपो के एक्जिस बनाता है और उसे चमका देता है चमकाने के बाद अब उन पर hall गिराए जाते है और उन्हें axle के साथ join कर दिया जाता है अब इसके testing की जाती है testing पास करने के बाद इस पर color मारा जाता है अब इसको seal किया जाता है और सीधा अगले factory में पास किया जाता है अब बात करते हैं train की पटरियों की सबसे पहले पटरिया लोहे से बनाई जाती है अब वह पटरिया या तो तूट जाती थी या फिर बार बार train उस पर से जाने की वज़़े से size में कम हो जाती थी इसलिए आखिर में उन्हें steel से बनाई जाने लगा जो factory हम आपको दिखाने जा रहे है वह पटरि बनाने के लिए recycle चीजों का इस्तेमाल करती है सबसे पहले एक electromagnet के जरिये scrap को उठा कर एक container में डाला जाता है अब container full हो जाने पर truck इसे लेकर दूसरे warehouse में जाता है अब एक crane इस container को उठा कर furnace में डालता है अब electrical current के जरिये सारे scrap को 1600 degree Celsius तक पिगलाये जाता है अब इस lawa को एक container में डाला जाता है अब इस lawa को एक tube के जरिये एक सांचे में डाला जाता है अब एक powerful torch इन्हें 3.5 में काट देता है अब crane इन्हें furnace में डालती है जहाँ पर इन्हें 5 गंटों के लिए फिर से 1200 degree Celsius पर गर्म किया जाता है अब इस लाल steel को conveyor के जरिये दूसरे machine में लाया जाता है अब जैसे ही गर्म steel block इस roller के अंदर जाता है वैसे ही लंबा होने लगता है जब ये इसके नीचे से 3-4 बार गुजर जाता है तो वह पहले की size से 4 गुना लंबा हो जाता है अब blade उन्हें फिर से 4 हिस्सों में काट देता है और फिर से इन्हें गर्म होने के लिए furnace में डाला जाता है अब गर्म होने के बाद ये दूसरे सांचे में डाला जाता है जो इसे पटरी पर आकार देता है अब बात करते हैं आपको अपने शेर तक पहुंचाने वाले train के डिबो के बारे में डिबो को कैसे बनाये जाता है इसे बनाने की शुरुवात होती है बड़े बड़े स्टील के सीट को एक साथ जोडने से वरकर इन सीटों को काफी सटिक्ता से जोडते हैं ता कि कोई हाथसा ना हो डिबो के हर एक साइड को अलग-अलग बनाये जाता है अब सारी चीजों को एक साथ लाया जाता है और उन्हें जोड कर डिबो का आकार दिया जाता है इसके लिए वह बड़ी बड़ी क्रेन का इस्तमाल करते है अब इस खोकले सीट को पेंटिंग के लिए भेजा जाता है वही दूसरी तरफ इसके नीचे एक इंजिन रेडी किया जाता है इसके लिए वह बड़े सी लोहे की प्लेटफॉर्म जिस पर स्प्रिंग लगाई होती है उस पर पहले बनाए हुवे पहियों को लगाते है इस ट्रेन का सिस्टम अलग होता है पर जो डिब्बे हम आपको दिखा रहे है उस पर तीन पहियों के जोड़े लगते है अब उने काफी सारे स्क्रू के जरिये सील पैक कर दिया जता है और इनी सारे सिस्टम में एर ब्रेक को लगा दिया जता है इनी ब्रेक्स के बदोलत ट्रेन हर एक प्लेटफॉर्म पर सही अंतर पर रुख पाती है अब उसके पूरे सिस्टम को सीधा किया जता है और बिजली की सुवीदा इन सारे कामों को काफी कुशल कारिगर द्वारा किया जाता है अब डिपो के उपर फाइनल पेंटिंग करके उनकी फिनिशिंग की जाती है दोस्तों चलिए अब आपको कुछ और बाते भी बताते हैं भारतिया रेल वर्तमान में डीजल और इंजन बनती कहां है ये शायद आप जानते होंगे इसलिए आज हम आपको इंजन बनाने वाली फैक्ट्री के बाले में बता रहे है नमब एक भारत है वीठीकल्स लिमिटेड भारत है फैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानिकि भीच एव्ग बहरत सार्वेजिनिक ख् सबसे बड़ी कंपनी है कंपनी ने भारतिय रेल्वे को हजारों इलेक्ट्रिक इंजिनों डी-ई लोकोमेटिव्स इलेक्ट्रिक मल्टिपल युनिट प्रैक रख रखाओ मशीनों की आपूर्ति की है बहल डबलू एजी सेवन विद्यूत लोगों का निर्मान किया है नंबर दो चितरंजन लोकोमोटिव वर्ट्स चितरंजन लोकोमोटिव वर्ट्स भारत में स्थित एक राज्य के स्वामित्व वाली इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव निर्माता फैक्ट्री है यह आसन सोल के चितरंजन में स्थित है यह दुनिया की सबसे बड़े लोकोमोटिव निर्माता कमपनियों में से एक है इस कमपनि ने WAP7, WAP5, WAG9, WAG7, WAP4 जैसे पावरफुल एंजिन का निर्मान किया है भारत के वारानसी में स्थित डीजल रेल इंजिन का कारखाना है जो भारतिय रेलवे को डीजल इलेक्ट्रिकल इंजिन और इसके स्पेर पार्ट का निर्मान करता है ये भारत में सबसे बड़ा डीजल इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव निर्माता है फिलाल DLW EMD GT46 MSE और EMD GT46 PAC लोकोमोटिव का निर्मान कर रहा है जो भारतिय रेलवे के लिए इलेक्ट्रो मल्टिव डीजल पूर्वा GM EMD से लाइसेंस के तहति इसके पूर्व में EMD लोकोमो डीजल लोको अधुनी करन निर्माता पट्याला डीजल लोको अधुनी करन वर्क्स भारत में पंजाब राजे के पट्याला में स्थित है पहले इसे डीजल कंपोनेंट वर्क्स के नाम से जाना जाता था 1981 में भारतिया रेल के डीजल इंजीनों की सेवा जीवन का विस्तार करने और उनकी उपलब्धिता के स्तर में वृद्धी करने के इसे स्थापित क्या गया था अब बात करते हैं भारत के कुछ प्रमुख रेल कोच कारखानों की नमबर एक रेल कोच कारखाना कपूर थला रेल कोच कारखाना की स्थापना 1986 में हुई थी यह भारतिया रेलवे का दूसरा रेल कोच कारखाना है अब तक यहां 51 प्रकार के कुल लगभग 16,000 यातरी डिब्बो का निर्मान किया जा चुका है रेल कोच फैक्टरी ने वर्ष 2013-2014 में रिकॉर्ड किया था जबकि यह प्रती वर्ष 1500 कोचों का निर्मान करती है रेल कोच फैक्टरी ने राजधानी शताब दी डबल ड्रेकर और अन्य ट्रेनों जैसे की उच्च गती वाली ट्रेनों के लिए डिब्बे के तेज विभि तरह के कोचों का निर्मान कर चुका है जिन में प्रतम और द्ृतिय श्रेनी के कोच Pantry और रसोई घर सामान और ब्रेक वेंट स्वाचालिद कोच Electrical EMU, डीजल औरмен लाइन इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनित मेट्रो कोच और डीजल एलेक्ट्रिक टावर कारों, दुर गट किया गया था नमबर 3 Modern Coach Factory राइबरेल Modern Coach Factory उत्तरप्रदेश के राइबरेली के पास लाल गंज में भारतिया रेल की एक रेल कोच निर्मान इकाई है भारत में ये तीसरी फेक्टरी है जो रेल डिबोक का उत्पादन करती है ये फेक्टरी एक साल में लगबग 1000 LHP कोच का निर्मान करती है तो दोस्तो आज का हमारा वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएगा और अगर आपका वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करेगा शेयर करें के जाधा से जाधा लोगों तक ऐसी और भी इंट्रस्टिंग वीडियो के लिए फालो करे हमारे पेज़ को और ऐसी और भी वीडियो को यूट्यूब पर देखने के लिए नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक दी गई जिसके उपर क्लिक करके हमारी चैनल को आप सब्सक्राइब करें और मेल आइकन दबाएं ताकि हमारे हर लेटिस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलेगी सबसे पहले धन्यवाद